राजस्थान के एक छोटे से गांव से निकल के आता है एक लड़का दीपक मीणा। दीपक मीणा दिल्ली की ओर चलता है, आईएएस बनने का सपना देखता है, मुखर्जी नगर पहुंचता है, लेकिन एक महीने के अंदर एक दुखद घटना होती है। कई दिनों लापता होने के बाद मिलता है दीपक मीणा का शव। पुलिस कहती है कि ऐसा लगता है प्राइमा फेसाई कि दीपक ने अपनी जान खुद ली है, लेकिन परिवार वाले इस बात को स्पष्ट रूप से कहते हैं कि हमें लगता है दीपक को किसी ने मारा है, साजिशन तौर पर मारा है। आपको बता दें, Deepak Meena drishti IAS एक टॉप यूपीएससी संस्थान में वो पढ़ाई करता था और drishti IAS की तरफ से भी अब एक प्रेस रिलीज जो है वो जारी करके कुछ तथ्य बताने की कोशिश की गई है। वो तथ्य एक बार आपको बता देते हैं। ये प्रेस रिलीज है जो drishti IAS की तरफ से जारी की गई। 24 सितंबर को ये प्रेस रिलीज जारी की गई थी और 9 बातें पॉइंट्स में जो है वो drishti IAS की तरफ से कही गई पूरे प्रकरण को लेकर। कब दीपक मीणा ने drishti IAS ज्वाइन किया और अब कैसे दिल्ली पुलिस के साथ drishti IAS जो है वो सहयोग कर रहा है, ये बातें इस प्रेस रिलीज में जो है वो सामने आती हैं। सबसे पहले drishti IAS की तरफ से शोक प्रकट किया जाता है दीपक मीणा और उसके परिवार की तरफ। पहली बात कही जाती है, दीपक कुमार मीणा मुख्य परीक्षा 2024 की तैयारी के लिए 10 जुलाई 2024 से हमारे साथ जुड़े थे। दीपक 10 सितंबर तक लाइब्रेरी में आकर पढ़ रहे थे। उन्होंने तैयारी के लिए बहुत प्रभावशाली नोट्स बनाए थे। जुलाई और अगस्त में उन्होंने कई टेस्ट दिए थे और उन्हें प्रत्येक टेस्ट में अच्छे अंक मिले थे। पहला प्रयास होने के बावजूद उनकी तैयारी काफी अच्छी चल रही थी। बहुत संभावना थी कि उनका चयन पहले ही प्रयास में हो जाएगा। उन्हें भी खुद पर इतना भरोसा था। drishti IAS की तरफ से साफ तौर पर कहा गया कि दीपक मीणा जो है वो एक अच्छा स्टूडेंट था, जितने टेस्ट इस बीच हुए अच्छे अंक उसमें प्राप्त हुए। और आपको ये भी बता दें कि मात्र एक ही अटेम्प्ट में उन्होंने इसी साल यूपीएससी की प्रीलिम्स परीक्षा, जो शुरुआती परीक्षा होती है, उसे क्रैक कर लिया फर्स्ट अटेम्प्ट में ही, वो भी बिना किसी लंबे चौड़े कोचिंग सहयोग के बिना। दिल्ली दीपक मीणा आए और उन्होंने अपनी मेंस की परीक्षा के लिए drishti IAS में अपने आप को एनरोल कराया। अब आगे की बात सुन लीजिए, drishti IAS ने अपने प्रेस रिलीज में और क्या जानकारी दी। drishti IAS ने कहा कि 11 सितंबर की सुबह वो अपने पीजी के साथियों के साथ लाइब्रेरी नहीं आए। दोस्तों ने पूछा तो उन्होंने कहा कि वो बाद में आएंगे, लेकिन उसके बाद से उनसे कोई संपर्क नहीं हुआ। drishti IAS कह रहा है कि 11 सितंबर को दीपक जो है वो नॉर्मली जैसे वो आया करते थे उस दिन वो लाइब्रेरी नहीं आए। और इसके पहले 10 सितंबर को पिता से उनकी अंतिम बातचीत जो है वो हुई थी। अब अगली बात सुन लीजिए, 13 सितंबर की कड़ी की अब बात हो रही है। 13 सितंबर को दीपक के रूममेट्स ने हमारी टीम को बताया कि दीपक 11 तारीख से पीजी नहीं लौटे हैं और उन्हें फोन भी उनका नहीं उठा रहे। सूचना मिलते ही हमारी टीम कोऑर्डिनेटर ने दीपक के नंबर पर कई बार फोन किया, किंतु फोन नहीं उठा। इसके तुरंत बाद हमारी टीम द्वारा दीपक के परिवार को सूचना दी गई। वो भी इस बात से परेशान थे कि 2 दिनों से दीपक से संपर्क नहीं हो पा रहा है। Drishti IAS कह रहा है कि हमें जब रूममेट से इस बात की सूचना मिली कि दीपक गायब है, दीपक का कोई अता पता नहीं है, तो drishti IAS ने भी दीपक के नंबर पर कई बार फोन किया, लेकिन फोन उन्होंने नहीं उठाया। इसके बाद उन्होंने drishti IAS ने परिवार वालों को सूचित किया। drishti IAS ने कहा कि अगले दिन दीपक के परिवारजन दिल्ली आए और उनके द्वारा पुलिस में गुमशुदगी की शिकायत दर्ज कराई गई। इस समय तक दीपक का फोन स्विच ऑफ हो चुका था। drishti IAS ने कहा कि 14 सितंबर से इस मामले की जांच दिल्ली पुलिस के हाथ में है। 15 सितंबर को दीपक के परिवार की उपस्थिति में हमारी टीम ने पुलिस को लाइब्रेरी की सीसीटीवी फुटेज उपलब्ध कराई। दीपक के मित्रों और परिचितों से भी पूछताछ की गई। आसपास के कई अन्य स्थानों से भी जांच अधिकारियों ने फुटेज एकत्रित की, पर सभी प्रयासों के बाद भी कोई ठोस सुराग नहीं मिला। तो इस प्रेस रिलीज में drishti IAS ये भी कहता है कि वो कैसे दिल्ली पुलिस के लगातार टच में था। 15 सितंबर को लाइब्रेरी की जो फुटेज थी वो पहुंचाई दिल्ली पुलिस को। आगे drishti IAS ने कहा कि आखिरी उम्मीद ये थी कि 20 सितंबर को शुरू होने वाली मुख्य परीक्षा में शामिल होने के लिए दीपक अपने परीक्षा केंद्र पर पहुंचेंगे। पुलिस की टीम और परिवार के सदस्य वहां मौजूद थे, पर दीपक वहां नहीं पहुंचे। उसके बाद पुलिस टीम ने उनके फोन की आखिरी लोकेशन के आधार पर नजदीकी इलाकों में सघन खोज की तो मुखर्जी नगर से सटे दिल्ली विश्वविद्यालय के छात्रावास के अंदर झाड़ियों में उनका शव मिला। इसके बाद drishti IAS अपने प्रेस रिलीज में ये भी बताता है कि क्या उनके मेंटर्स को, जो टीचर दीपक को पढ़ाते थे, क्या दीपक ने कभी उनसे शिकायत की कि वो तनाव में है या इस तरह की कोई शिकायत की गई या नहीं की गई। उस पर drishti IAS ने कहा कि दीपक कुमार मीणा ने कभी भी किसी तरह के तनाव या दबाव की शिकायत अपने मेंटर्स से नहीं की। उनके मेंटर्स और मित्रों की राय में वो एक विनम्र और अंतर्मुखी विद्यार्थी थे। किसी के साथ उनका विवाद या झगड़ा होने की संभावना नहीं के बराबर थी। तो दीपक के छात्रों की बात भी यहाँ पर drishti IAS ने बताई कि जो भी छात्रों से उनके जो साथी रहे उनसे जितनी भी बातचीत हुई उससे यही पता लगा कि दीपक एक अंतर्मुखी, अपने में रहने वाले और खुशमिजाज व्यक्ति थे, अच्छा खासा वो पढ़ाई करते थे, अच्छे अंक भी उन्हें प्राप्त हो रहे थे, किसी से झगड़े की कोई बात ऐसी संभावना जो है वो ना के बराबर थी। इसके आगे Drishti IAS ये भी बताता है कि Vikas Divyakirti जो कि Drishti IAS के कर्ता धर्ता है और Drishti IAS की तमाम टीम लगातार दिल्ली पुलिस के साथ संपर्क में है। Drishti IAS ने कहा, हमारे प्रबंध निदेशक विकास सर सहित हमारी टीम के कई सदस्य लगातार दिल्ली पुलिस के संपर्क में हैं। हम पोस्टमार्टम की प्रामाणिक रिपोर्ट की इंतजार कर रहे हैं। इस मामले में जितना भी अपेक्षित होगा हम दिल्ली पुलिस की मदद करेंगे। नीचे अंडरसाइंड है दृष्टि समूह के तरफ से डेप्यूटी सीईओ विवेक तिवारी की तरफ से ये पूरा प्रेस रिलीज जो है वो जारी किया गया है। और इस प्रेस रिलीज से भी जो बातें सामने आती हैं वो ये कि जो उनके परिवार वालों का या जो मित्रों का कहना है उससे ये लगता है कि दीपक अपनी जान नहीं ले सकता था। ये बात बार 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 हर कोई दोहराता हुआ नजर आ रहा है। पढ़ाई में भी अच्छे अच्छे अंक अर्जित कर चुके थे। Drishti IAS ने अपने प्रेस रिलीज में यहाँ तक कहा कि उनका चयन जो है वो पहले ही अटेम्प्ट में हो सकता था। अब संदेह इस बात को लेकर उठ रहे हैं कि आखिर दीपक मीणा की मौत हुई, क्या उन्होंने अपनी जान ली या उन्हें किसी ने मारा? जो उनके परिवार वालों की तरफ से लगातार कहा जा रहा है कि साजिशन तरीके से किसी ने दीपक मीणा को मारा है, दीपक के साथ धोखा हुआ है। लेकिन कैसे दीपक पेड़ की तरफ पहुंचा और उसके बाद जो तस्वीर आई वो हम आपको दिखा भी नहीं सकते हैं। आपका इस पूरी रिपोर्ट पर क्या कुछ कहना है, आप कमेंट्स में लिखकर अपनी राय जरूर बता सकते हैं। बेहद संवेदनशील मुद्दा है। ORN में हमने देखा, और राजेंद्र नगर में जिस तरह 3 छात्रों की जान चली जाती है लाइब्रेरी में पानी भरने के कारण, दिल्ली के मुखर्जी नगर में जो कि छात्रों का हब माना जाता है यूपीएससी के छात्रों का, वहां पर एक फायर ट्रेजेडी हो जाती है। और अब इस तरह की घटना ने मुखर्जी नगर स्टूडेंट हब कोई नहीं बल्कि पूरे देश को हिला दिया है और छात्रों की सुरक्षा पर बहुत सारे सवाल अब खड़े हो गए हैं। दीपक मीणा के मामले में न्याय को लेकर कैंडल मार्च भी जो है वो मुखर्जी नगर में छात्रों की तरफ से निकाला गया। छात्र आक्रोशित हैं और लगातार इस बात की मांग कर रहे हैं कि दीपक के हत्यारों को कड़ी से कड़ी और जल्द से जल्द गिरफ्तार करके उन्हें सजा दी जाए। इस पर आप क्या सोचते हैं, आप कमेंट्स में अपनी राय बता सकते हैं।